Hello students, welcome back to ASK classes. Students, finally आपके सामने है कक्षा ग्यारहवीं का अर्थशास्त्र विषय का अभ्यास प्रश्न पत्र का सेट क्रमांक एक। ये जो प्रश्न पत्र का सेट है वो आपके त्रैमासिक परीक्षा के लिए एक अभ्यास प्रश्न पत्र है और साथ ही साथ ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है क्योंकि इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखा गया है। ये जो क्वेश्चंस हैं यदि आप उनको अच्छे से तैयार करते हैं तो डेफिनेटली आप आपके एग्ज़ाम में बहुत अच्छा स्कोर कर सकेंगे। तो अभी इससे पहले भी मैंने आपको दो वीडियोस अपलोड किए हैं, जिसमें एक वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चंस और सेकंड वीडियो में मैंने ट्वेंटी क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट है वो बताए हैं। लेकिन आप सभी की डिमांड थी कि मैम प्लीज़ मॉडल पेपर का वीडियो लाइए Economics के और उसके साथ साथ हमें उसका आंसर भी बताइए। तो यहाँ पे मैं आपके लिए जो क्वेश्चंस लेके आई हूँ उसमें मैंने आंसर की भी बना ली है। तो स्टूडेंट्स प्लीज़ यदि आप चाहते हैं कि आपकी जो प्रिपरेशन है उसको कंटिन्यू किया जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सपोर्ट करें। तो चलिए हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाके डाउनलोड कर लेना है। हम यहाँ वीडियो को बिना समय गवाए शुरू करते हैं और देखते हैं प्रश्न क्रमांक एक। प्रश्न क्रमांक एक में पूछा गया है कि आंकड़ों के शाब्दिक प्रस्तुतिकरण की कोई दो सीमाएँ आपको लिखना है। तो ये रहा इसका उत्तर। आंकड़ों को आयत चित्र में प्रस्तुत करने के लिए आयत की ऊंचाई और आधार होता है। खंडित चर के लिए आयत चित्र संभव नहीं है। यदि वर्ग सतत नहीं है तो पहले उन्हें सतत वर्ग में परिवर्तित किया जाता है। आयत चित्र में दो आयत के मध्य कोई रिक्तता नहीं रहती है, जबकि दंड आरेख में ऐसा होता है। मतलब कि यहाँ पे दो कमियाँ पूछी थी तो यहाँ पे दो कमियाँ बता दी गई हैं कि ऐसा आयत चित्र संभव भी नहीं है और दूसरा ये है कि यहाँ पे आयत चित्र में दो आयत के मध्य कोई रिक्तता नहीं रहती है, पहले उन्हें सतत वर्ग में परिवर्तित किया जाना चाहिए। उसके बाद फिर सेकंड क्वेश्चन है, अच्छे प्रतिदर्श की दो विशेषताएँ लिखिए। तो पहला है कि जो प्रतिदर्श है वो समष्टि से चयन किया गया छोटा समूह होता है जिसके द्वारा संबंधित सूचनाएँ प्राप्त की जाती है। प्रतिदर्श का काम क्या है, सबसे पहली बात कि इसके द्वारा संबंधित सूचनाएँ प्राप्त की जाती हैं। दूसरा है कि ये जो विधि है इसके अंदर केवल प्रतिनिधित्व इकाइयों का ही अध्ययन किया जाता है, इसलिए कम परिशुद्धता होती है। ये भी एक इसकी विशेषता है कि इसमें परिशुद्धता इतनी ज़्यादा सटीक नहीं होती, ये तुलनात्मक रूप से कम होती है। त्रुटियों की पहचान इसमें आसानी से करके के बाद इन्हें दूर भी किया जाना संभव होता है। उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, देखेंगे प्रश्न क्रमांक तीन, प्राथमिक आंकड़ों की कोई दो विशेषता आपको लिखना है। तो यहाँ पर प्राथमिक आंकड़े वो है जिनमें कि अनुसंधान करता, यानी कि जो अनुसंधान करने वाला है उसके द्वारा अपने उद्देश्यों के लिए ही सबसे पहले ही जाते हैं। मतलब कि अनुसंधानकर्ता इन आंकड़ों को सबसे पहले अपने उद्देश्यों के लिए ही एकत्रित करता है। उसके बाद फिर प्राथमिक आंकड़ों वो होते हैं जिसमें कि अनुसंधानकर्ता और मौलिक शोध से ये एकत्रित करता रहता है। उसके बाद फिर देखेंगे हम प्रश्न क्रमांक चार, चर के दो उदाहरण देना है। तो यहाँ पे एक उदाहरण ये है कि पाँच एक्स धन वाई बराबर पाँच, तो इसमें एक्स तथा वाई चर हैं जिसमें कि मान स्थिति के अनुसार बदलते रहते हैं। मतलब कि यदि एक्स का मान यहाँ पे देखिए पाँच है तो बराबर यहाँ पाँच होना चाहिए, यदि यहाँ पे स्थिति के अनुसार यहाँ छः हो जाएगा तो एक्स का मान अलग हो जाएगा, वाई का मान अलग हो जाएगा। तो इसी प्रकार यहाँ पे ये बात लिखी गई है। और यहाँ क्या लिखा है, चर का मतलब वह मूल्य से होता है जिसके मान निरंतर हमेशा बदलता रहता है, क्योंकि चर एक निश्चित नहीं होता। पूरे समीकरण के आधार पर यदि एक भी वैल्यू को बदल दिया जाए तो सारा ही समीकरण में चर का मान बदल जाएगा। फिर है पारस का सूत्र बताना है। देखिए प्रक्षेप का जो क्षैतिज तल में परास यानी कि कैपिटल आर का सूत्र ये यहाँ पे आपको दिया गया है। इसमें u की पावर दो, फिर उसके बाद यहाँ पे g, फिर x x sine square theta, ठीक है, ये है। और बाकी आप आपकी बुक में देख लीजिए यदि कोई डाउट हो तो। उसके बाद फिर यहाँ पे है निम्नलिखित डेटा से आपको मध्यिका ज्ञात करना है, तो ये मध्यिका की गणना आप कर लें। उसके अलावा प्रश्न क्रमांक सात है, अच्छे औसत की विशेषताएं बताइए। तो ये देखिए, ये इसकी विशेषता है कि यदि सभी संख्याओं में x से गुणा किया जाता है तो उनके औसत में x से गुणा की कमी होती है। दूसरी, यदि किसी संख्या में x से भाग दिया जाता है तो x में भाग की कमी होती है। उसके बाद अगर सभी संख्याओं में x की वृद्धि होती है तो उनके औसत में भी x की वृद्धि होती है, और यदि x की कमी होती है तो औसत में भी x की कमी होती है। यहाँ पे भाग दिए जाने वाले में आपको कमी लिख लेना है कि यदि किसी संख्या में x से भाग दिया जाता है तो उनके औसत में भी x की कमी होती है, क्योंकि भाग देने में हमेशा संख्या घट जाती है, गुणा करने में बढ़ जाती है। उसके बाद फिर मध्यिका के चार गुण, यहाँ पे गणना करना जो है, यहाँ पे गणना करना सरल है, मध्यिका का ज्ञात करना सरल होता है, ठीक है। और गुण, गुणात्मक तथ्यों का विश्लेषण, तो यहाँ पे मध्यिका के जो गुणात्मक तत्व हैं उनका विश्लेषण किया जाना जो है वो यहाँ पे विश्लेषण हमेशा किया जाता है। फिर बिंदु रेखी प्रदर्शन, तो मध्यिका का बिंदु रेखी प्रदर्शन किया जा सकता है, ऐसा करना संभव है, ठीक है। उसके बाद फिर ये भी लॉरेंज वक्र को आपको उदाहरण सहित समझाना है तो ये वाला आप क्वेश्चन कर लीजिए। उसके बाद मानव विचलन को भी परिभाषित करना, ये वाला क्वेश्चन आप खुद ही कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत सरल है। मैं बता दे रही हूँ इसका उत्तर, मानक विचलन व्यापक रूप से प्रयोग होने वाला एक मापदंड है। ठीक है, ये प्रकीर्णन की माप करता है कि आंकड़े कितने ज़्यादा फैले हुए हैं। ठीक है, उसके बाद ये बीजगणित की दृष्टि से बहुत ज़्यादा सुविधाजनक है। व्यवहारिक रूप से ये प्रत्याशित विचलन और औसत निरपेक्ष विचलन की तुलना में कम सुदृढ़ होता है। ठीक है ना। उसके बाद फिर प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, सूचकांक संख्या में किन्हीं चार महत्वों को स्पष्ट कीजिए। तो पहला है सूचकांक संख्या प्रतिशत के संदर्भ में व्यक्त की जाती है। ठीक है, लेकिन इसमें प्रतिशत चिन्ह का उपयोग कभी नहीं किया जाता। दूसरा है सूचकांक संख्या डेटा के समूह के सापेक्ष माप है। तीसरा है सूचकांक समय के बाद संबंधित चर में मात्रात्मक परिवर्तन का सटीक माप प्रदान करती है। तो ये थे आपके कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जिनको कि मैंने इस वीडियो में कवर करवा दिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के क्वेश्चंस, और साथ में मैं ट्राई करूंगी कि आपके नेक्स्ट वीडियो में ओटी जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस उनको मैं कवर करवा दूं। यदि आप चाहते हैं कि Economics के इसी तरीके से आपकी प्रिपरेशन कराई जाए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सपोर्ट करिए, शेयर कीजिए। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप इन सारे क्वेश्चन के आंसर को अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए और साथ में यदि पीडीएफ डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक, तो जैसे कि 18 में आपका एग्ज़ाम है तो उसके पहले मैं पूरा ट्राई करूंगी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड करा सकूं। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको आंसर की के साथ दे रही हूँ, यदि मैं कुछ क्वेश्चंस को आंसर की के विदाउट भी देती हूँ तो आप उनके आंसर्स को कलेक्ट कर लीजिए। आपकी बुक नोट्स जो भी हो वहाँ से आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए। So thanks for watching this video.